Class 8 का मैथ का पेपर है। इसमें मैं आप लोगों को एमसीक्यू सोल्व करके बताऊंगी और मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन भी बताऊंगी। तो एमसीक्यूज नंबर 1 है द सेट ऑफ इंटीजर। इंटीजर्स का क्या मतलब होता है, इसे हम जेड से डिनोट करते हैं और इसमें 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 up to so on तक होते हैं। ये होते हैं इंटीजर्स का सेट। तो इसमें सी जो है ये देखें, प्लस माइनस का 1 प्लस माइनस का 2 और 0 भी इसके साथ है, तो ये सी ऑप्शन ठीक होगा। क्वेश्चन नंबर एमसीक्यूज नंबर 2 है द सबसेट ऑफ सेट ए ई आई ओ यू। तो ये वावल्स का सेट है, इसमें से सबसेट बन-, बनाना है। तो सबसेट का मतलब होता है कि इसी सेट में से एक लेस होना चाहिए या टू भी, मतलब एट लीस्ट कम से कम एक एलिमेंट लेस होना चाहिए, होना है सारे एलिमेंट इसी में से ही चाहिए। तो ये देखें ई आई ओ, ये इसमें बी एंड सी बाहर से आया हुआ है, इसमें सी और इसमें भी सी, तो इसका ए ऑप्शन ठीक है, ई आई ओ ये इसका सबसेट है, A option. Identify the irrational number. Irrational number का मतलब होता है कि जिन्हें हम पी ओवर क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते, जिन्हें हम पी ओवर क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं तो वो हमारे रैशनल नंबर्स का सेट होता है, तो इसका बी ऑप्शन ठीक है। द नंबर ऑफ स्क्वायर 12, तो 12 का स्क्वायर क्या होगा, 12 को 12 से ज़रब देने से जो आंसर आएगा वो इसका स्क्वायर होगा, डी ऑप्शन। और द स्क्वायर रूट ऑफ 49 ओवर 81, 49 स्क्वायर रूट मतलब 49 के ऊपर भी अंडर रूट है और 81 के ऊपर भी, तो 49 सात, सात का स्क्वायर अंडर रूट के साथ, स्क्वायर के साथ अंडर रूट कैंसिल और 9 का स्क्वायर मतलब सेवन ओवर नाइन, सेवन ओवर नाइन इसका डी ऑप्शन है। द number of digit in the square root of, uh, 225, under root मतलब इसका स्क्वायर रूट फाइंड करना है तो 225 का अंडर रूट आता है 15, uh, दिस इज, uh, 2 नंबर, मतलब इसी के स्क्वायर रूट के स्क्वायर रूट फाइंड करने से 225 का स्क्वायर रूट फाइंड करने से जितने डिजिट आएंगे मतलब उसके आंसर क्या होंगे, अ, उनके डिजिट की जितनी तादाद होगी वो लिखनी है, 2 है। द एरिया ऑफ अ स्क्वायर फील्ड इज 841 metre square. A wire is used to fence this field. The total length of the wire is, total length of wire find करनी है। द एरिया ऑफ, ये इसका भी स्क्वायर रूट फाइंड करना है, मतलब 841 का, तो 841 का स्क्वायर रूट का आंसर है 29।
तो ये इसका आंसर है। मतलब स्क्वायर रूट फाइंड करना था, स्क्वायर रूट का जो आंसर है वो है ट्वेंटी नाइन, तो इसका बी ऑप्शन ठीक है। बाय कन्वर्टिंग एक सौ इकतालीस into a equivalent number with base five, मतलब फाइव इस तरह करना है, बेस फाइव के साथ एक सौ इकतालीस को इक्विवेलेंट नंबर्स में चेंज करना है। तो एक सौ इकतालीस, पाँच दो दस, पाँच आठ चालीस और एक, पाँच पाँच पच्चीस, और पच्चीस में से यहाँ पे तीन बचेगा, पाँच एक पाँच सिफर वन सिफर three one, one zero three one, one zero और थ्री वन, ये है सी ऑप्शन, इसका सी ऑप्शन ठीक है। और इसको माइनस करना है तो इलेवन और थ्री टाइम ज़ीरो है, दोनों की बेस टू है, तो इन्हें हम सोल्व कर सकते हैं। इधर से एक लिया तो ये बन गया टू, टू में से वन गया तो वन, यहाँ पे वन बच गया, ये आ गया ज़ीरो और यहाँ पे भी ज़ीरो। इसने इसको वन दे दिया था तो इधर से लेंगे, टू में से वन गया तो वन, ये भी वन आए, ये देखें यहाँ से ये भी ज़ीरो हो गया था। अब इधर से आया वन में से वन गया तो ज़ीरो हो गया। अब वन ज़ीरो, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, एट, इसका सी ऑप्शन। इसको सोल्व करने से इसका आंसर आया है बी ऑप्शन ठीक है, इसका one three three time zero and one, B option. Question number ten है, द सॉल्यूशन ऑफ इलेवन की बेस टू है और इलेवन की बेस फाइव, इनको प्लस करके इनका आंसर निकालना है। इनको प्लस करने से इस तरह प्लस करना है, वन मल्टीप्लाई बाय टू, इलेवन को कर रहे हैं अभी, इलेवन को टू के साथ, one multiply by two, zero and one, two one the two plus two की पावर ज़ीरो है तो वन आएगा यहाँ पे, मतलब इस सारे का आंसर आ गया थ्री। अब इलेवन को फाइव के साथ one multiply by five plus one multiply by five, तो ये ज़ीरो आ गया और ये वन, फाइव और वन सिक्स हो गया इसका आंसर, सिक्स प्लस थ्री नाइन, तो बी ऑप्शन ठीक है इसका। Khurram wants to convert forty five thousand five hundred Pakistani rupees into UK pound, he will get UK pound one UK pound R S दो सौ अठासी इशारिया छप्पन रुपीज़। तो इतना एक डॉलर मतलब यूके का एक डॉलर पाकिस्तानी इतने रुपीज़ का बनता है। तो खुर्रम क्योंकि चेंज करना चाहता है अपनी करेंसी को मतलब खुर्रम पाकिस्तानी रुपीस दे के उसने यूके के पौंड लेने हैं तो वो कितने पौंड बनेंगे? आ, इस forty five thousand five hundred पर दो सौ अट्ठासी इशारिया छप्पन, मतलब इसको तकसीम करना है इस तरह, forty five thousand five hundred और दो सौ अट्ठासी इशारिया छप्पन पर तकसीम करने से ये आंसर आता है बी, बी ऑप्शन एक सौ सत्तावन इशारिया अड़सठ रुपीज़। और उमर बोरोड आर एस सैकड़ा हज़ार लाख एक lakh from a bank at the rate of twelve percent per year for three year, the amount of markup will be, ये डी ऑप्शन इसका ठीक है, छत्तीस हज़ार rupees. And bought, bought a watch for R S पाँच हज़ार एंड सोल्ड आर एस छः हज़ार, his profit percentage, profit percentage पहले सेल प्राइस माइनस सोल्ड, मतलब sold price minus cost price, मतलब ख़रीदा कितने, बेची किस कितने में है छः हज़ार में और ख़रीदी कितने में है पाँच हज़ार में, तो इस मतलब एक हज़ार इसका प्रॉफिट है। तो परसेंटेज में निकालना है तो ऊपर प्रॉफिट आएगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट ओवर, ये प्रॉफिट है और ओवर कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस मतलब जितने में ख़रीदी है, तो हज़ार ओवर पाँच हज़ार मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो इसको सोल्व करने से ये देखें दस पाँच पचास, दस एक दस सिफर सिफर पाँच दो दस बीस, बीस परसेंट, बी ऑप्शन इसका ठीक है। If taxable income of Faraz in तेईस हज़ार दो लाख पैंतीस हज़ार, then the amount of income tax at the rate of five percent will be, तो अगर फराज की काबिल टैक्स आमदनी दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये हो तो पाँच फीसद की शरह इनकम की रकम होगी इसका ग्यारह हज़ार सात सौ पचास रुपीज़। सी ऑप्शन ठीक है। The degree of the polynomial, polynomial की डिग्री किस तरह बना बताते हैं, जिस भी वेरिएबल्स की वैल्यू सबसे ज़्यादा हो तो हम कहते हैं कि उसकी डिग्री उतनी है। इसका बी ऑप्शन थ्री डिग्री है क्योंकि एक्स की पावर सबसे बड़ी पावर थ्री है। Polynomial in three, in three variable is, polynomial three variable मतलब कौन सी ऐसी इक्वेशन है जिसमें थ्री वेरिएबल है, इसमें तो दो वेरिएबल हैं, इसमें भी और इसमें भी, तो बी ऑप्शन ठीक है, इसमें थ्री वेरिएबल हैं। Two x minus seven, three x plus one, इनको मल्टीप्लाई करना है आपस में, तो मल्टीप्लाई करने से इसका क्या आंसर आता है, ये वाला ये ऑप्शन। इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है इस तरह, two x minus seven, three x plus four, तो इसको मल्टीप्लाई करने से ये वाला आंसर आ जाएगा six x square minus thirteen x minus twenty eight. If x plus one over x is equal to six then value of x square plus one over x. तो ये देखें, अगर इसका हम स्क्वायर लें, वन प्लस एक्स का स्क्वायर इक्वल टू इसका भी तो स्क्वायर लेना पड़ेगा ना, तो इसका स्क्वायर छः छः छत्तीस हो जाएगा और इसका a square plus b square plus two a b, a square x square plus b square one over x square plus two a b, तो एक्स ओवर एक्स के साथ तो कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ टू आएगा और छः छः छत्तीस, यहाँ पे x square plus one over x square, ये छत्तीस है, छत्तीस minus two, x square x square plus one over x square is equal to चौंतीस, तो इसके इक्वल में क्या आएगा, चौंतीस, बी ऑप्शन ठीक है इसका। Factorization of minus three x square minus four x plus का एक्स वाई, तो इसमें से हम फैक्टर इसके किस तरह बना सकते हैं, मतलब माइनस एक्स को हम बाहर लेंगे, थ्री एक्स ये माइनस भी बाहर ले लिया है तो यहाँ पे प्लस का फोर आएगा, और यहाँ पे क्योंकि माइनस बाहर लिया है तो यहाँ पे माइनस लगेगा वाई के साथ, माइनस का एक्स प्लस का फोर माइनस का वाई, ये सी ऑप्शन ठीक है इसका। The cube of x minus four, x minus four का क्यूब फाइंड करना है, मतलब एक्स माइनस फोर का क्यूब, इस तरह। क्यूब फार्मूला क्या होता है, ए का क्यूब प्लस बी का क्यूब प्लस थ्री ए, अगर प्लस वाला हो तो, ये तो माइनस वाला है, three a square b plus three a b square plus, तो यहाँ पे माइनस वाला है तो माइनस वाला फार्मूला लगेगा, इसका डी ऑप्शन ठीक है, इस यही इसका आंसर एक्स का क्यूब माइनस बारह एक्स स्क्वायर प्लस अड़तालीस एक्स माइनस चौंसठ। The equation for the statement the price of three cup and four glasses is R S दो सौ will be, the price of three cup and four glasses R S दो सौ will be, three cup और फोर गिलासों की कीमत दो सौ रुपये मसावात होगी, मतलब एक्स को कप को हमने एक्स का है और गिलास को वाई का है, तो इसकी मतलब इक्वेशन बनानी है, इसका बी ऑप्शन है। उन्होंने कहा दरमियान में क्या कहा है, and the price of three cup and का है ना उन्होंने, तो इसलिए एंड का मतलब है और प्लस आएगा इसके दरमियान में इक्वेशन बनाते हुए। इसका बी ऑप्शन ठीक है, three x plus four y is equal to two hundred, B option ठीक है इसका। The solution of the equation four x plus y is equal to seven, मतलब इस एक्स एंड वाई की हमने ऐसी वैल्यू लेनी है कि वो लेफ्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आ जाए। तो अगर फोर वन वन और थ्री ये वाला ए ऑप्शन लेंगे, मतलब वन प्लस वाई की वैल्यू थ्री, तो वो सेवन के इक्वल आ जाएगा ना, तो इसका ए ऑप्शन ठीक है। इसकी इक्वेशन सोल्व करने के लिए ये एक्स एंड वाई की वैल्यू ये होनी चाहिए one and three. The solution of the solution of the equation three x minus two y is equal to one and two x minus four y is equal to six, मतलब इनका सॉल्यूशन क्या होगा, मतलब यहाँ पे भी एक्स वाई और यहाँ पे भी एक्स वैल्यू की एक्स एंड वाई की ऐसी वैल्यू फाइंड करें जो उसकी दूसरी साइड के डिजिट के इक्वल आनी चाहिए एक्स एंड वाई की वैल्यू पुट करने से। ट्वेंटी थ्री इसका ये वाला डी ऑप्शन ठीक है, मतलब यहाँ पे देखें three x minus two y में जब हम एक्स की वैल्यू माइनस वन लेंगे एंड माइनस टू ऑलरेडी है और माइनस टू और लेंगे तो वो इक्वल हो, हो जाएगा ना वन के, ये माइनस थ्री आ जाएगा और ये प्लस का फोर इक्वल टू वन, तो यहाँ पे वन इक्वल टू वन आएगा। और दूसरी इक्वेशन में भी हम इसे ही पुट कर सकते हैं, ये टू एक्स, एक्स की value minus one minus four और minus two equal to six, minus का टू माइनस माइनस प्लस का चार दो आठ इक्वल टू सिक्स, तो यहाँ के यहाँ पे सिक्स ओवर सिक्स, मतलब यही दोनों के लिए परफेक्ट इक्वेशन है। एक्स एंड वाई की वैल्यू ठीक है, दोनों में फॉलो हो रही हैं, तो इसका डी ऑप्शन ठीक है। अब the value of angle A in the given in the given figure is, A का एंगल बताना है, ए की वैल्यू इसके ऑपोजिट साइड वाली एटी डिग्री है ए की value. The value of angle C in the given in diagram, अब the value of angle C इस डायग्राम में एंगल सी की वैल्यू फाइंड करनी है। एंगल सी की वैल्यू भी इसके यहाँ पे देखिए एटी डिग्री है।
The given parallelogram the curved value of x, x की वैल्यू फाइंड करनी है। एक्स की वैल्यू हम किस तरह फाइंड कर सकते हैं? Two x plus one is equal to seventeen. Two x, ये वन जो है इधर आके माइनस का हो जाएगा तो two x, two x is equal to sixteen. Two इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा तो दो आठ सोलह, एक्स की वैल्यू आ आ जाएगी आठ। ए ऑप्शन ठीक है इसका। The value of each interior angle of rectangle octagon is, मतलब मुंजिम मुसमन में हर अंदरूनी जावे की मिकदार की पैमाइश होती है। uh, इस तरह के इंटीरियर एंगल में uh, हर एंगल कितने डिग्री का होता है? 135 डिग्री का। D option. The value of x, x की वैल्यू फाइंड करनी है राइट एंगल ट्राई एंगल से। यहाँ पे ये देखें ये बेस है, मतलब हम बाय पाइथागोरस थ्योरम के ज़रिए ही फाइंड करेंगे। X square is equal to ten का स्क्वायर माइनस सिक्स का स्क्वायर, तो सौ, सौ माइनस छत्तीस, सौ में से छत्तीस गए तो क्या आता है, सौ में से छत्तीस गए, टेन में से सिक्स गए तो फोर आ गया, हम्म, यहाँ पे नाइन में से थ्री गए तो सिक्स, और ये x square is equal to sixty four, ये वाला इधर स्क्वायर है तो इधर जाके अंडर रूट हो जाएगा सिक्सटी फोर के ऊपर। आठ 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 का स्क्वायर जब आएगा तो वो अंडर रूट को कैंसिल कर देगा, x is equal to eight. तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन ठीक है, एक्स की वैल्यू आ गई eight centimetre. If ready, if the radius of a sphere is one point seven centimetre then the surface will be, इसका रेडियस बताया हुआ है तो इसका हमने सरफेस फाइंड करना है। If the radius of sphere is one point seven centimetre then its surface area, इसको ये वाला फार्मूला लगेगा, इससे इसका मतलब है कि ये आर है, R is equal to one point seven centimetre, R R है हमारे पास one point seven centimetre, four pi r square, ये वाला फार्मूला लगेगा। तो इस फार्मूले के ज़रिए जब हमने सोल्व किया तो इसका आंसर है छत्तीस इशारा तैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब the volume of the given cone, इसका वॉल्यूम फाइंड करने के लिए ये वाला फार्मूला लगेगा one by three pi r square and h. यहाँ पे आर क्या है, ये थ्री सेंटीमीटर are है और एच मतलब हाइट, ये रेडियस है ना सर्कल का और ये इसकी हाइट है, तो one by three pi as it is रहेगा। आर स्क्वायर क्या है, थ्री थ्री द नाइन हो जाएगा और फोर इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, three one the three, three three the nine, चार तीन बारह पाई सेंटीमीटर का क्यूब। वॉल्यूम है ना तो इसलिए इसके साथ क्यूब लगेगा।
ए ऑप्शन इसका ठीक है। The value of cosecant, cosecant किसका उल्ट होता है? कोसिकेंट, कोस का उल्ट तो होता है सीकेंट, कोस का इनवर्स, एंड साइन का इनवर्स होता है, साइन का इनवर्स होता है कोसिकेंट। तो कोसिकेंट सिक्सटी की जगह पे साइन सिक्सटी क्या आता है? Under root three by two आता है ना, इन ऑप्शन में से देख के बताओ। Under root three over two आता है कॉस, साइन सिक्सटी पे, तो उसका उल्ट होगा two over under root three cosecant sixty, cosecant sixty क्योंकि साइन का उल्ट है तो ए ऑप्शन आएगा इसका। The, the medium, median of the data is, इसमें से मीडियन फाइंड करना है। मीडियन फाइंड किस तरह करते हैं, पहले इसको तरतीब देते हैं। फोर्टी एट आएगा, फिर क्या आएगा फिफ्टी वन, और फिफ्टी वन के बाद फिफ्टी फोर और फिफ्टी सेवन, फिर sixty, one two three four five, तो फिफ्टी फोर इसका मीडियन है दरमियान में। यहाँ पे हमारे एम सी क्यूज़ होते हैं ख़त्म। अब मैं आप लोगों को मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये देखें इसका सब्जेक्टिव पार्ट है। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, if A is equal to one two four five, B is equal to, ये A set B set C set दिए हुए हैं, इनका हमने associative law of intersection find करना है। एक तो होता है कम्यूटेटिव लॉ, ये है एसोसिएटिव लॉ, तो A intersection B intersection C, उन्होंने इंटरसेक्शन के बारे में कहा हुआ है, इक्वल टू है ए इंटरसेक्शन बी और इंटरसेक्शन सी, ये इस तरह फाइंड करना है, इसका associative law of intersection find करना है। The area of square shaped park is पंद्रह हज़ार एक सौ उनतीस square metre, find the length of the one side of the park. तो उसके मतलब एक मुरब्बी शक्ल के पार्क का रकबा इतना है, तो पार्क के एक ज़िला की लंबाई फाइंड करें। एवोल्यूएट, ये इनको प्लस माइनस करना है, मतलब सोल्व करना है, इसको एट के साथ मल्टीप्लाई करके, इसको टू के साथ, इसको फाइव के साथ, इस तरह सोल्व कर लेना है। आ, और क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट है, taxable income of Imran is सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख तीन लाख बारह हज़ार दो सौ, calculate his annual income tax at the rate of five point five percent. Question number three है, find the product of x plus one and product का क्या मतलब होता है कि ज़रब करना है इन दोनों को। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, x square plus two x plus three and multiply की फॉर्म में इसके साथ एक्स प्लस वन, मतलब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो मल्टीप्लाई किस तरह करना है, x square plus two x plus three और एक्स प्लस वन, एक्स को पहले सबके साथ मल्टीप्लाई करना है, फिर वन को, फिर प्लस कर देना है, तो इसका आंसर आ जाएगा। Find two solution for the equation three x plus y is equal to seven, तो इसका सोल्यूशन फाइंड करना है इस इक्वेशन का।
और आगे चलते हैं। A B C D construct a rhombus. A B C D rhombus का क्या मतलब है? मतलब जिसकी चार साइडें बराबर हों। A B is equal to six centimetre, angle A is equal to sixty metre. और इसका बी पार्ट है prove prove that if two side of a triangle are congruent then the angle opposite to these sides are coherent congruent. मतलब साबित करें कि एक मुसल्लस के दो अजला मुतमासिल हों तो उनके मुतकाबला ज़ाविये भी मुतमासिल होते हैं। अगर ओपोजिट साइडें बराबर हों तो उनके ज़ाविये का मतलब है उनके एंगल भी बराबर होते हैं। जिस तरह ये एक शक्ल है तो इसके अगर ये वाले मतलब साइडें बराबर हैं तो उनके ये वाले एंगल भी बराबर होंगे, ये कह रहे हैं वो सवाल में। Evaluate sine sine sixty degree cos thirty degree minus cos sixty degree और साइन सिक्सटी डिग्री। पहले यहाँ पे इसको आप लोगों को सोल्व करने के लिए इन साइन सिक्सटी डिग्री पे क्या आता है, कॉस थर्टी डिग्री पे क्या आता है, ये तो पता होना चाहिए। ये टेबल से याद करना बहुत मुश्किल होता है। ज़ीरो वन टू इस तरह हम करके ना एक टेबल इसका खुद बना लेते हैं तो फिर हमें इसकी वैल्यू फाइंड हो जाती है। इनको अंडर रूट कर लेना है, अगर कोई कटेगा तो काट देंगे। यहाँ पे वन बच जाएगा, two one the two, two two the four, और इसका भी स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा ज़ीरो, ये वन ओवर इसका भी अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा और ये one over under root two, under root three over two और ये वन। अब ये है साइन की वैल्यू, ये ज़ीरो डिग्री, ये zero degree, thirty five degree, forty five degree and sixty degree. और फिर जब इस इसको यहाँ से लिखना शुरू करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे वन, फिर under root three by two, फिर under root one by one over under root two, one over one by two and zero. इस तरह करके इसकी वैल्यू हम खुद से मतलब जनरेट कर सकते हैं। ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का टेबल होता है ना, वहाँ से वैल्यू याद करने के बजाय इस तरह हम खुद से भी लिख सकते हैं ताकि हमें भूल ना जाए और हमें जब ट्रिग्नोमेट्रिक ये वाले क्वेश्चन आए तो हम जल्दी जल्दी खुद वो टेबल बना के ना यहाँ पे वैल्यू पुट कर सकें। तो वो मेरे चैनल में भी मैंने एक वीडियो डाली हुई है, वहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं। The following mark were got by बारह students of class eight in final exam mathematics. जमात हश्तम के बारह तलबा के रियाजी के पर्चा के नंबर दिए गए हैं। Compute mean median mode. Mean किस तरह निकालना है? मीन मतलब सबको प्लस करना है और उनकी टोटल तादाद पे फिर मतलब ये गिनेंगे one two three four five जितने डिजिट होंगे उनकी फिर उन नंबर्स पे हम डिवाइड कर देंगे। और मॉड क्या होता है? मॉड मतलब पहले हम तरतीब से लिखेंगे, छोटे से बड़े की तरफ लिखेंगे, फिर दरमियान में जो आएगा ना वो हमारा मॉड होगा। और मीन मीन होगा, वो हमारा मीडियन होगा। और मॉड क्या होता है? जो मोस्ट रिपीटिंग होगा इसमें से वो हमारे पास मॉड होता है। तो यहाँ पे हमारा आज का लेक्चर होता है ख़त्म। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।